Hello students of UKG class. Today we will do page number 8 and 9 from of your Fun with Activity book. Okay. ये देखिए, ये आपकी fun with active fun with activity book का फर्स्ट पेज है, ठीक है? और इसी बुक का हम पेज नंबर एट और नाइन करेंगे। ओके, आपका पेज नंबर एट क्या है? वोवल वोवल्स एंड कॉन्सोनेंट, ठीक है? वोवल्स क्या होते हैं हमारे? स्वर बोलते हैं हिंदी में हम वोवल्स को, और कॉन्सोनेंट को बोलते हैं व्यंजन। ओके, अब करना क्या है हमें इसमें? Write the missing vowels to get the names of the pictures, यानी कि जो पिक्चर्स है उनमें हमने वोवल्स भरने हैं। Okay, now tell me, vowels आपको पता है क्या होते हैं? कौन कौन से होते हैं हमारे वोवल्स? मैं बता देती हूँ आपको। फाइव वोवल्स होते हैं हमारे, ध्यान से सुनना, ठीक है? कौन कौन से फाइव वोवल्स होते हैं? A, E, I, O, U. Fine, एक बार फिर से बता देती हूँ, ध्यान से सुनना। ए, ई, आई, ओ, यू, ये पांच हमारे वोवल्स होते हैं। और इनके अलावा जो हमारे अल्फ़ाबेट्स बच गए, लेटर्स बच गए, वो हमारे कॉन्सोनेंट होते हैं। ओके, समझ आया? तो अब इसमें हमें करना है, जो हमारे फाइव वॉवल्स हैं उनमें से पिक्चर्स में भर के कंप्लीट करना है इन ब्लैंक्स में, ठीक है? फर्स्ट पिक्चर देखो, ये क्या है? ये बाइक की है, है ना? अब बी लिखा हुआ है, बी के बाद डैश लगा रखा है, तो यहाँ पे आप भरेंगे आई। ओके, और आगे वाले ब्लैंक्स में लिख देंगे ई, तो ये बन गई बाइक की spelling. Okay, B I K E, bike. Next picture आपको दिखाई दे रही है, क्या है ये? डेस्क। स्कूल में बैठते हो ना डेस्क पे, तो क्या स्पेलिंग होती है डेस्क की? हाँ जी, तो ब्लैंक्स में क्या आ जाएगा? ई आ जाएगा, D E S K, desk. Okay, next picture ये क्या है? चेयर। कौन बैठता है चेयर पे? टीचर्स बैठती हैं। ओके, अब फर्स्ट वाले ब्लैंक्स में भरेंगे ए और उससे अगले वाले ब्लैंक्स में आ जाएगा I, C H A I R, chair. अब बताओ ये वाली स्पेलिंग कौन सी है सबसे नीचे आपके लेफ्ट में? टेंट की। तो टेंट में यहाँ पे डैश में क्या आ जाएगा? ई आ जाएगा। ओके, और अब ये क्या है भाई? लास्ट में आपके राइट में क्लाउड। क्या स्पेलिंग होती है क्लाउड की? सी एल लिखा हुआ है, एल के बाद ब्लैंक्स में भरेंगे ओ उसके बाद आ जाएगा यू. ठीक है, क्या बन गया? क्लाउड। ओके, अब ऐसे ही हम पेज नंबर नाइन देखेंगे। अब पेज नंबर एट पे हमने वोवल्स भरे थे और पेज नंबर नाइन पे हम कॉन्सोनेंट से फिल करेंगे। ओके, तो बताओ ये वाली पिक्चर किसकी है? फर्स्ट वाली, हाँ जी, बुक की है। तो सबसे पहले आप ब्लैंक्स में लिखेंगे बी और सबसे लास्ट वाले ब्लैंक्स में लिख देंगे के। स्पेलिंग बन गई B double O K, book. अब ये वाली कौन सी किसकी पिक्चर है ये? हाँ जी, काइट की है। तो काइट में सबसे पहले क्या आएगा? के। तो यहाँ पे जहाँ पे डॉट डॉट लगा रखे हैं यहाँ आप भरेंगे के और सेकंड वाले डॉट में आप भरेंगे टी। क्या स्पेलिंग बन गई? के आई टी ई, काइट। ये वाले पिक्चर किस चीज़ की है? क्या है ये? शर्ट है ये। तो लिखो सबसे पहले एस, उसके बाद एच, आई लिखा ही हुआ है, आई के बाद लिखेंगे आर एंड देन टी। क्या बन गया? शर्ट। ठीक है, उसके बाद आप अपने लेफ्ट में देखेंगे किसकी जी पीछे रहिए? किंग। तो किंग में सबसे पहले आएगा के, उसके बाद आई लिखा हुआ है, आई के बाद आप भरेंगे एन, उसके बाद आ जाएगा जी। क्या बन गया? किंग। ये वाली पिक्चर किस चीज़ की आपके राइट में? ग्लास। तो ग्लास की भरेंगे, सबसे पहले लिखो यहाँ पे जी, आगे लिखेंगे एल, ए लिखा हुआ है, ए के बाद लिखेंगे एस और फिर से एस। क्या स्पेलिंग बन गई? ग्लास। ओके, तो समझ में आया वोवल कौन से होते हैं और कॉन्सोनेंट कौन से होते हैं? इन दोनों पेजेस को एक बार फिर से रिवाइज करेंगे। ओके।